बहुत बार ऐसा होता है कि ओफिस से घर आकर हम इतना ठके होते हैं कि हमारा खाना बनाने का मनी नहीं करता स्टूडन्स के साथ तो अकसर ऐसा होता है कि जैसे ही घर आए बस एक तरफ लापटप खोला और दूसरी तरफ मैगी बननी रख दी या फिर कुछ बर्गर पीजा ओर्डर कर दिया अब इन जंक फूट से पेट तो भर जाएगा पर हेल्थ का क्या तो इसलिए आज हम लेकर आये हैं कि ऐसी रेसिपी जो कि खाने में स्वाध है सेहत से भर पूर है इसमें क्यालिरीज भी बहुत कम है और सबसे बड़िया बात यह है यह बनाने में बहुत यह आसान और क्विक है चाहे कॉले स्टूडन्स हों या बैचलर्स इस रेसिपी को कोई भी बहुत आसानी से बना सकता है तो चलिए शुरू करते हैं यह मील हम बना रहे हैं दो लोगों के हिसाब से आप अपने हिसाब से कॉंटिटी एड़ेस्ट कर सकते हैं सबसे पहले हम लेंगे आधा कटोरी चावल किसी भी तरह के चावल ले ले लें बासमती या टुक गोबी दो बड़े चमच गाजर दो बड़े चमच हरीफलियां दो बड़े चमच मतर और दो बड़े चमच शिम्लामिट्ज एक तरह से देखें तो यह पूरा बोल सबजियों का आपके अंदर जाएगा इतनी कॉंटिटी में सबजी आप शायद ही रोटी के साथ खा पाए लेकिन इस दिश में सबजियां इतने अच्छे से इसमें ब्लेंड हो जाती है कि स्वाद स्वाद में यह असानी से खाया जाता है इतना ही नहीं इसके साथ हम लेंगे एक छोटा बाउल पालक का और एक छोटा बाउल लौकी का इन दोनों को हमने बारीक काट लिया है इन सिर्फ पालक या सिर्फ लौकी भी डाल लेंगे तो भी यह बहुत स्वाद बनेगा लेकिन जितनी जादा सबजियां डालेंगे नुट्रिशन उतना ही जादा आपको मिलेगा इसके साथ हम डालेंगे एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ एक टमाटर बारीक कटा हुआ च क्योंकि हम हमेशा सिर्फ healthy recipes ही बनाते और recommend करते हैं इसलिए हम इसमें डालेंगे बहुत ही कम तेल और मसाले और अब हम इन ingredients के साथ बनाएंगे one pot meal जिसका मतलब है सभी चीज़ों को हम एक साथ एक ही बरतन में बनाएंगे इससे खाना जल्दी भी बनता है और जाथा मेहनत भी नहीं करने पड़ती सबसे पहले हम लेंगे एक pressure cooker ताकि हमारी डिश फटा फट बन जाए दाल चावल बनाने के लिए pressure cooker हमेशा सबसे best option रहता है अब इसमें डालेंगे एक चमच olive oil कई लोग इसे देसी गी के साथ भी बनाते हैं पर हमें यहां सिर्फ healthy recipes बनानी है इसलिए हम इसमें डालेंगे olive oil अब इसमें डालेंगे एक चमच जीरा एक चुटकी हींग एक चमच सरसो एक चमच बारी कटा हुआ lesson एक चमच कैसी हुई अद्रक एक हरी मिश जिसे आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं एक बारी कटा प्यास एक टमाटर बारी कटा हुआ अब दो मिनट इससे बूनने के बाद इसमें डालेंगे सबजियां इन सबजियों को अच्छे से पानी में धोकरी डालेंगे और अब डालेंगे लौकी अब डालेंगे ये पालक अब इसे एक से दो मिनट तक बून लें और फिर इसमें डालें दाल और चावल इन्हें भी अच्छे से पानी में धोकरी डालें अब इसमें करीब चार कटोरी पानी डाल लें अब इसमें स्वात के लिए हम डालेंगे एक चमश नमक आधा चमश लालमिश पाउडर आधा चमश हल्दी पाउडर और एक चमश थनिया पाउडर और अब प्रेशर कोकर को बंद कर दें इसे कम से कम चार सीटियां दिलवाएं और उसके बाद गैस धीमी कर दें और दो मिनट तक पकने दें फिर गैस बंद कर दें और दस मिनट तक कुकर को बंद रहने दें आप चाहें तो इस डिश को सिर्फ इन दस बेसिक इंग्रीडियंस के साथ भी बना सकते हैं यह दस चीजें हैं तेल चीरा हींग चावल कोई एक दाल कोई एक सबजी हरिमेट्च या लालमेट्च पाउडर नमक हल्दी और पानी बाकी सब चीजें ऑप्शनल हैं अब 10 मिनट के बाद फ्रिशर कोकर खोल लें हमारी डिश तयार है आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं और अगर यह बहुत गाड़ा लगे तो इसमें एक से दो कटोरी पानी डाल लें और अगर पानी डालेंगे तो उसे हिसाब से नमक भी आड़ कर लें इसे आप दह चटनी और पापड के साथ इंजॉय करें क्योंकि इसमें अरर डाल है यानि कि सामर वाली डाल आप चाहें तो इसमें सरसों के साथ कड़ी पत्ते और साबुत लालमिश का भी तड़का लगा सकते हैं और उपर से सामर मसाला डाल लें वो भी एक बहुत ही टेस्टी ऑप्श हर रोज आप अलग-अलग डाल लेते रहें या फिर दो तीन डाले मिक्स करके बना लें ताकि सभी डालों के गुण आपको मिलते रहें जो डाले गल्ले में टाइम लेती हैं जैसे कि चने की डाल उसे आप थोड़ी देर पहले पानी में बिगो कर रखें उसी तरह सबजिय आप रोज बदल बदल कर डालते रहें ताकि सभी सबजियों के फायदे आपको मिलते रहें इसमें गाजर मटर गोबी बैंगन लौकी बीन्स और शिम्ला मिश डाले जा सकते हैं अगर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चावल की कॉंटिटी कम करके दाल और सब जो में ही होता है अगर बच्चे बहुत चोटे हैं तो आप इसे ब्लेंड करके भी उन्हें दे सकते हैं इस रेसेपी को ज़रूर ट्राइ करें और अपना फीडबाक भी हमसे जरूर शेर करें अगर आप और भी ऐसी लो कालरी हेल्दी रेसेपी देखना चाहते हैं तो हमें कॉमेंस में जरूर बताएं साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेर भी जरूर करें